उदाहरण एक, बिंदु ए चार पाँच को निर्देशांक समतल में प्रदर्शित कीजिए। हल, चूँकि x निर्देशांक धन चार है, अर्थात बिंदु की y अक्ष से लंबवत दूरी धन चार है, इसलिए पहले हम x अक्ष की धनात्मक दिशा अर्थात OX दिशा में चार इकाई बढ़ेंगे। चूँकि y निर्देशांक धन पाँच है, अर्थात बिंदु की x अक्ष से लंबवत दूरी धन पाँच है, इसलिए अब हम y अक्ष की धनात्मक दिशा अर्थात OY दिशा में धन पाँच इकाई बढ़ेंगे। इस तरह हमें बिंदु A चार पाँच प्राप्त हुआ। उदाहरण दो, बिंदु B ऋण चार पाँच को दर्शाइए। हल, बिंदु B का x निर्देशांक ऋण चार है तो हमें किस दिशा में बढ़ना होगा? चूँकि बिंदु B का x निर्देशांक ऋणात्मक है, इसलिए हम x अक्ष में OX डैश दिशा में आगे बढ़ेंगे। आगे के चरण आप स्वयं करें और निर्देशांक समतल में बिंदु ऋण चार पाँच को दर्शाइए। करके देखें। पहला, नीचे कुछ बिंदुओं के निर्देशांक दिए गए हैं। ये किस किस चतुर्थांश में स्थित हैं, प्रत्येक को निर्देशांक समतल पर प्रदर्शित कीजिए। बिंदु एक पाँच सात, बिंदु दो ऋण दो पाँच, बिंदु तीन दो ऋण दो, बिंदु चार ऋण चार ऋण पाँच। दूसरा, कोई भी पाँच और निर्देशांक जोड़े लिखें, उन्हें उनके चतुर्थांशों पर उपयुक्त स्थान पर प्रदर्शित करें। अक्षों पर बिंदु, यदि कोई बिंदु x अक्ष पर हो तो उसके निर्देशांक क्या होंगे? हम जानते हैं कि किसी बिंदु तक पहुँचने के लिए हमें दो दूरियाँ चलनी होती हैं। पहला x अक्ष के अनुदिश यानी y अक्ष के लंबवत और दूसरा y अक्ष के समानांतर या x अक्ष के लंबवत। अब यदि कोई बिंदु x अक्ष पर ही स्थित हो तो हमें मूल बिंदु से उस बिंदु तक केवल एक दूरी चलनी होगी। चूँकि y अक्ष के समानांतर चली गई दूरी शून्य होगी, इसलिए उस बिंदु का y निर्देशांक शून्य होगा। अतः x अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक x0 या ऋण x0 होंगे। जैसे x अक्ष पर स्थित बिंदु A के निर्देशांक चार शून्य हैं।
इसी तरह y अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक शून्य y या शून्य ऋण y होंगे। स्पष्ट है कि मूल बिंदु O के निर्देशांक शून्य शून्य होंगे। उदाहरण तीन, निर्देशांक समतल पर बिंदु P जो तीन शून्य से प्रदर्शित है, इसे प्रदर्शित करना है, दिखाना है। हल, चूँकि बिंदु P का y निर्देशांक शून्य है, इसलिए x अक्ष से इस बिंदु की लंबवत दूरी शून्य है, अतः यह बिंदु x अक्ष पर होगा। बिंदु P का x निर्देशांक तीन है, इसलिए यह बिंदु OX की दिशा में मूल बिंदु से तीन इकाई की दूरी पर होगा। करके देखें। पहला, बिंदुओं B यानी शून्य चार, C यानी ऋण चार शून्य और D यानी शून्य ऋण दो को निर्देशांक समतल पर दर्शाइए। दूसरा, तीन ऐसे अलग-अलग बिंदुओं के निर्देशांक लिखें जो x अक्ष पर हैं। तीसरा, इसी तरह y अक्ष पर स्थित तीन अलग-अलग बिंदुओं के निर्देशांक लिखिए। बिंदुओं के बीच की दूरी। दिए गए आलेख में चार बिंदुओं A, B, C और D को प्रदर्शित किया गया है। क्या आप बता सकते हैं कि A, B और C, D बिंदुओं के बीच की दूरियाँ कितनी कितनी हैं? क्या बिंदु A और बिंदु B के बीच की दूरी AB बिंदु C और बिंदु D के बीच की दूरी CD से कम है या दोनों दूरियाँ बराबर हैं? हम उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे ज्ञात करेंगे जिनके निर्देशांक दिए गए हों? उन दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करना आसान है जो क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर अक्षों पर या उनके समांतर किसी रेखा पर स्थित हो, जैसे A एक एक व B एक चार। इसी तरह C दो दो और D छः दो हैं। इनमें पहले दोनों बिंदुओं के y निर्देशांकों का अंतर लेने पर दूरी AB तथा बाद के दो बिंदुओं के x निर्देशांकों का अंतर लेने पर दूरी CD क्रमशः प्राप्त कर सकते हैं। दूरी AB बराबर चार ऋण एक यानी तीन इकाई, चूँकि AB बराबर y two minus y one क्योंकि x2 और x1 बराबर हैं। दूरी CD बराबर छः ऋण दो यानी चार इकाई, चूँकि CD x two minus x one है क्योंकि y1 और y2 बराबर हैं। इसी तरह P यानी एक ऋण दो और Q यानी एक ऋण छः के बीच की दूरी PQ बराबर y two minus y one होगी, क्योंकि x2 और x1 बराबर हैं। इसलिए PQ बराबर ऋण छः ऋण ऋण दो बराबर ऋण चार। दूरी धनात्मक ली जाती है, अतः PQ बराबर चार इकाई। करके देखें, इन बिंदुओं के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। पहला बिंदु पाँच आठ और बिंदु पाँच ऋण तीन, दूसरा बिंदु दो तीन और बिंदु दो सात।